हेलो दोस्तों, government I T I study channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का I T I का क्वेश्चन पेपर कराने वाले हैं, जो आपके I T I second year के सभी ट्रेडों के लिए एक समान होगा, जिसमें आपकी किसी भी प्रकार की ट्रेड हो, चाहे फिटर हो, चाहे इलेक्ट्रिशियन हो, चाहे वायरमैन हो, कोई सी भी दो ईयर अर्थात दो वर्षीय ट्रेड हो, उसमें यह क्वेश्चन पेपर आपका सेम रहेगा। तो दोस्तों यह क्वेश्चन पेपर आपके N C V T exam को पास करने में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। तो दोस्तों आपके I T I second year के वर्कशॉप कैलकुलेशन के बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके I T I exam में, तो यही बीस क्वेश्चन हम आपको कराने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और बने रहेगा वीडियो में अंत तक। और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर। आपके सामने रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, इसे दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतालीस, कौन सा घर्षण का नियम है? तो दोस्तों यहाँ पर घर्षण का कौन सा नियम है? तो दोस्तों घर्षण का नियम है घर्षण बल क्षेत्र से संपर्क सतहों के आकार पर स्वतंत्र है। तो दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है कि घर्षण बल क्षेत्र से संपर्क सतहों के आकार पर स्वतंत्र है। क्वेश्चन नंबर दो या बयालीस क्वेश्चन, यहाँ पर आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन के बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके I T I second year के एग्जाम या फर्स्ट ईयर का एग्जाम कोई सा भी हो। क्वेश्चन नंबर बयालीस, घर्षण बल पर कौन सा निर्भर करता है? तो दोस्तों यहाँ पर घर्षण बल पर कौन सा निर्भर करता है? तो दोस्तों यहाँ पर निर्भर करता है संपर्क सरफेस अर्थात कॉन्टैक्ट सरफेस। तो दोस्तों यहाँ पर आपका बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, स्नेह को बनाए रखने के लिए एक मशीन की दक्षता का कारण बनता है। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर है इंक्रीज अर्थात दक्षता का कारण बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, यदि घर्षण गुणांक zero point zero one two five है तो वस्तु का भार तीस किलोग्राम है, तो वो कितने बल से स्थानांतरित किया जा सकता है? तो दोस्तों यहाँ पर आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चौबीस सौ किलोग्राम। तो दोस्तों यहाँ पर घर्षण गुणांक ये म्यू बराबर एफ अपॉन डब्ल्यू इसी प्रकार से सॉल्व होता है। तो दोस्तों यहाँ पर इसी प्रकार इसका राइट आंसर इसी फॉर्मूले से निकाला जाता है। यहाँ पर यहाँ पर बल है, यहाँ पर भार है वस्तु का और यहाँ पर घर्षण गुणांक। तो दोस्तों यहाँ पर डी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, संतुलन का उदाहरण किस अवस्था में शंकु अपनी नोक पर विश्राम करता है? तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर है अस्थिर स्थिर यानी अनस्टेबल। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, चक्र का सबसे बड़े चाप को क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर कोई साइक्लिक है या कोई वृत्त है, इसके सबसे बड़े चाप को कहते हैं व्यास। तो दोस्तों यहाँ पर इसका व्यास होता है और त्रिज्या यहाँ पर होती है और आर और आर को मिलाकर इसका डायमीटर अर्थात व्यास बनता है। तो दोस्तों यहाँ पर चक्र सबसे बड़े चाप को कहते हैं व्यास, अर्थात दोस्तों बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, यदि परिधि इकतीस पॉइंट चार सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास कितना है? यानी दोस्तों यहाँ पर परिधि टू पाई are का मान दिया है यहाँ पर इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर, यानी यहाँ पर व्यास का वृत्त का व्यास यानी त्रिज्या का दोगुना टू are का मान पूछा है और यहाँ पर तो यहाँ पर दोस्तों इसे पाई अर्थात इकतीस दशमलव चार को बाईस बटे सात से या तीन यहाँ पर तीन दशमलव एक चार से भाग देंगे तो यहाँ पर इसका राइट आंसर आपको प्राप्त होगा टेन सेंटीमीटर। तो दोस्तों यहाँ पर बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, A five A square B into eight A की फाइव बी की थ्री, अर्थात दोस्तों यहाँ पर पाँच के आठ से पाँच अट्ठे चालीस, ए की घात दो यहाँ पर है और पाँच यहाँ पर, तो ए की पावर सात और बी की घात तीन यहाँ पर है, एक यहाँ पर, तो बी की घात चार, अर्थात चालीस ए की पावर सात बी की पावर चार। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, ये राइट आंसर। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर ए हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर कहा गया जीरो की घात में उठाए गए किसी भी संख्या का मूल्य क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर किसी की घात अगर जीरो कर दी जाए या दो की घात किसी की संख्या की घात शून्य कर दी जाए तो उसका मान वन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास, ए की थ्री माइनस बी की थ्री का मान क्या है। तो दोस्तों ए की थ्री माइनस बी की थ्री बराबर होता है A minus B A square plus B square plus A B. तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों यहाँ पर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों यहाँ पर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, इनमें से कौन सा थर्मोप्लास्टिक सामग्री है। तो दोस्तों यहाँ पर विनाइल पोनी पॉलीमर यहाँ पर थर्मोप्लास्टिक सामग्री है। तो दोस्तों यहाँ पर डी इसका क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बावन, इनमें से कौन सा लोचदार सामग्री है। तो दोस्तों यहाँ पर इलास्टिक मटेरियल को पूछा गया है जो कि नॉयलन आपका नायलॉन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन, टेम्परिंग का प्रक्रिया करते हुए एक धातु के टुकड़े को दो सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म किया जाता है तो उस धातु के टुकड़े का रंग होगा। तो दोस्तों यहाँ पर उसका कलर जो है ब्राउन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवन, ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर है संरचना के गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग की प्रक्रिया। तो दोस्तों यहाँ पर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचपन या पंद्रह, एस पी क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर एस पी होता है सेलिंग प्राइस। तो दोस्तों यहाँ पर आपका ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज या लाभ हानि से इसका कॉन्सेप्ट पूछा गया है। एस पी क्या है, एस पी का मतलब है सेलिंग प्राइस। एम पी क्या है, मार्केट प्राइस होता है यहाँ पर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेलिंग प्राइस अर्थात विक्रय मूल्य।
सी पी हो जाएगा कॉस्ट प्राइस यानी अंकित मूल्य। तो दोस्तों यहाँ पर एस पी पूछा गया है जिसका मतलब है सेलिंग प्राइस अर्थात विक्रय मूल्य। तो दोस्तों यहाँ पर आपका आई किसको निरूपित करता है? इंटरेस्ट को, प्रिंसिपल को, रेट को, ईयर को। तो आई जो है इंटरेस्ट अर्थात ये ब्याज को निरूपित करता है, इंटरेस्ट को। तो दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर बी राइट। तो दोस्तों यहाँ पर इंटरेस्ट अर्थात बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, साधारण ब्याज क्या होगा यदि बारह हज़ार की धनराशि पंद्रह हज़ार छः सौ बन जाती है? तो दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। पंद्रह हज़ार छः सौ में से आपको बारह हज़ार अर्थात मूल राशि घटा देनी है। तो यहाँ पर सिंपली आपका तीन हज़ार छः सौ आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों यहाँ पर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन पूछा गया पुस्तिका क्या है? तो दोस्तों पुस्तिका है संदर्भ कार्य का प्रकार या अनुदेश का अन्य संग्रह। तो दोस्तों यहाँ पर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर उनसठ या क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कच्चे लोहे में कौन सी अशुद्धता इसे कठोर और भंगुर बनाता है? तो दोस्तों यहाँ पर सल्फर के कारण इसे कठोर और भंगुर बनाता है। तो दोस्तों यहाँ पर बीस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ, पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर विभिन्न दरों का संचेत संकेत दिया जाता है मूल्य सूची पुस्तिका। तो दोस्तों यहाँ पर आपका डी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन में बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और हमें YouTube पर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपको PDF चाहिए तो इसकी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं।